भाई wwe का फंडा क्लियर है, उनको पता था ये नल्ले बेरोजगार रात में उठ तो नहीं पाएंगे wwe देखने के लिए, हमारा money in the bank पोपट हो जाएगा, तो इसलिए उन्होंने पहले ही smackdown रात में कर दी ताकि सुबह उठ के लोग बोले ए smackdown हो गई, ओ यानी कि money in the bank भी रात में होगी, तो उन्हें पहले बढ़िया सा रिमाइंडर मिल जाए। They are like कि smackdown का चलेगा लेकिन money in the bank के साथ खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। तो कैसे हो चैंपियंस ऑफ द वर्ल्ड, मैं हूं 3dxchetan। smackdown की बात करते हैं। london में हो रही थी O2 arena में, सेम अरीना जहां पर money in the bank होने वाली है, एंड it was good. मतलब मैं ऑलरेडी ये review बना चुका हूँ, अगर आपको नहीं पता, ऑफ कोर्स नहीं पता होगा, कैसे पता होगा क्योंकि मैंने रिकॉर्ड करा था, उसमें ऑडियो पूरे में रिकॉर्ड नहीं हुई थी, तो बेसिकली अब मैं रिवाइज कर रहा हूँ <laughs> जो चीज़ मैंने पहले बोली थी वो रिवाइज कर रहा हूँ एंड मज़ा आएगा। तो सबसे पहले तो मैं एक्चुअली मैं क्राउड को अप्रिशिएट करना चाहूँगा because उसके लिए ही हम लोग जाने जाते कि यार london में हो रही है तो क्राउड जो है बहुत बढ़िया होने वाली है। यूके का क्राउड तो आप सबको पता ही है, बाकी लोग जो है पॉप करते हैं, ये लोग ब्लास्ट कर देते हैं, <laughs> और जब सिंगिंग की बारी आती है तो ये लोग अरिजीत सिंह भी बन जाते हैं, पता नहीं कैसे इनके अंदर टैलेंट आ जाता है, या I don't know कि सॉकर फुटबॉल की वजह से आ रहा है किसकी वजह से आ रहा है। बट मैचेस की शुरुआत करते हैं Kevin Owens and Sami Zayn versus Pretty Deadly. Yes boy, tag team championship देखने को मिला था। केविन ओवेंस एंड सैमी ज़ेन की entry, yup that was the attraction point. मतलब मेनली ये जो मैच हो रहा था ये क्यों हो रहा था, क्या आपको पता है? केविन ओवेंस और सैमी ज़ेन के लिए, क्योंकि केविन ओवेंस और सैमी ज़ेन टॉप डील हैं इस साल, राइट? और अगर वो ही london वाले नहीं देख पाएंगे तो कैसा लगेगा, क्योंकि money in the bank में तो ये दोनों है नहीं। तो ऐसे करके उन्होंने डाला है smackdown में कि लो चैंपियनशिप मैच भी लो, और तुम्हें गाने का बड़ा शौक है ना, गाओ अब सैमी ज़ेन के थीम सॉन्ग पर, तो वो भी देखने को मिला। और मैं ये देख के ऑलरेडी एंटिसिपेट कर रहा हूँ कि यार सेथ रॉलिंस को क्या बढ़िया रिएक्शन मिलने वाला है। I want to be shocked अगर पूरे मैच के दौरान सेथ रॉलिंस का गाना गाने से ये नहीं रुके तो, क्योंकि ये लोग कर सकते हैं, ये london वाले से मैं कह रहा हूँ कुछ भी कर सकते हैं। केविन ओवेंस और सैमी ज़ेन ने अपने यहाँ पे टाइटल रिटेन करी in a very good match. Pretty Deadly ने ऑफकोर्स मेरे को इंप्रेस किया, and as I said earlier, ये Pretty deadly भाई मेरे को अपने फैन बना ही ना ले। Yes boy. Theory and Ridge के बीच मैच देखने को मिला, Theory ने रिज को हराया and it was not a good match. और, और ज़रूरी भी नहीं है कि सारे मैचेस अच्छे ही हों, है ना, एक दो अगर बुरे हैं तो चलेगा, सारे बुरे हैं तब बेड़ा कर गए। लेकिन Theory ने यहाँ पर हराया और उसके बाद जब शेमस आए बचाने के लिए, वहाँ से मेरे को ये संतुष्टि मिली कि चलो जॉन सीना के साथ जो Theory का मैच था उसके बाद से Theory को कुछ नहीं मिला ना, एक एक हाइप होती है ना वो बिल्कुल जीरो हो गई थी। लेकिन अब अगर शेमस के साथ राइवलरी होती है then थोड़ा अच्छा मेरे को फील होगा। और, और ऊपर से यूनाइटेड स्टेट्स टाइटल ही क्यों, हाँ इंटरकॉन्टिनेंटल टाइटल चाहिए थी आपको Sheamus ji, I don't know, धमाल वाला सीन हो जाता है when it comes to United States title. पता नहीं ऐसे सिचुएशन में शेमस आगे कैसे आ जाता है। अगर टाइटल जीत भी जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट मैं चाहता था कि आईसी टाइटल जीते तो ज़्यादा अच्छा लगा। अच्छा Theory अगर आप गुंथर के साथ थोड़ा एक्सचेंज कर लो टाइटल तो मतलब I am just saying Survivor Series आ रहा तब कर सकते हो। Bayley and Shotzi, Bayley and Shotzi का मैच आज था, ये पागल हो गए हैं, हैं? उसकी एडम पियर्स की टाँट फोड़नी पड़ेगी तो पागल, तूने आज के लिए मैच रखा था ये? मेरे को तो लगा था लास्ट वीक हो जाता ये मैच और हुआ नहीं, तो इसीलिए अब ये मैच है ही नहीं। तुमने आज के लिए रखा था, यानी कि अगर बेली आज हारती तो money in the bank में देखने को ही ना मिलती।
मतलब जिस दिन हारी उसके अगले दिन money in the bank से गायब। अबे पागल है क्या, बेली है वो, है तुम्हारा कोई वो नटालिया पटालिया थोड़ी है जिसके ना होने होने से फर्क पड़ेगा, हैं? मैं दंगे कटवा देता उधर। देखा था कैसे गाना गा रहे थे लोग, समझ ही नहीं आता इन लोग को। और अच्छा वो बेली जीत गई, मतलब मैं तो अभी इतना डांट रहा हूँ, वो भी तब जब बेली जीती, अगर हार गई होती ना या कैमरा में से इतनी तेज मुक्के मारता ना एडम पियर्स को कि भाई उसकी जनरल मैनेजर की पोजीशन निकल जाती। खैर इतना भी रेंट नहीं करना चाहिए क्योंकि बेली जीत गई है और उसके बाद शॉर्ट्सी के बाल भी काट दिए हैं। मतलब बेली कह रही है कि यार खुश तो हूँ मैं, तो मुंडन भी करके जाती हूँ, तो ये मेरे को बड़ा अच्छा लगा। अब ऑफकोर्स बेली के साथ जो जो टकराएगा चूर चूर हो जाएगा। लोगन पॉल आता है वॉलर इफेक्ट में। Logan Paul is good man, मतलब लोगन पॉल को टिके रहना चाहिए। अब जैसा भी शेड्यूल है उस बंदे का, भले ही दो, दो महीने में एक बार, तीन महीने में एक बार एक मैच के लिए आता है, मेरे को चलेगा। अभी अब, अब roman reigns के सर पे खड़े होकर नाचो, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपके आने से पता नहीं अच्छा सा लगता है, है ना। और ये money in the bank वाला जो सेगमेंट था, ऊपर से वॉलर, अब यार बॉलर मेरे को लगता है कि इस money in the bank ladder match में होना चाहिए था, लेकिन चलो ठीक है, इतनी जल्दी आपको चांस नहीं देना। तो उसके अलावा Santos Escobar and LA Knight, भाई एलए नाइट के लिए क्या रिएक्शन था, मतलब एलए नाइट को तो ऐसे रिएक्ट कर रहे थे जैसे यूके वालों ने अपने ही खेत में एलए नाइट को उगा के भेजा था यूएस में कि ये तो हमारी खेत की मूली है, अब हम देखो इसको सपोर्ट कर रहे हैं। नहीं, अच्छी बात है, और मेरे को देखकर बड़ा अच्छा लगता है पर्सनली कि एलए नाइट को ऐसा रिएक्शन मिल रहा है। You know one of those superstars जिसको आप चाहते हो कि यार ये बंदा है तो अच्छा, लेकिन क्या दुनिया समाज इसको एक्सेप्ट करेगा? कर रहा है भाई, बहुत अच्छे से कर रहा है और मजा भी आ रहा है। और अगर money in the bank में ये बंदा लैडर मैच नहीं जीता तो मैं सही में बता रहा हूँ, ये सारी के सारे लोग जो है ना, ये यूके में जो बैठे रहते हैं क्राउड में, मुझे लगता है ये बियर पी के जो बैठे रहते हैं तभी इतना रिएक्शन आता है। ये सारे बियर की बोतल फोड़ने वाले रिंग के अंदर। तो एलए नाइट के अलावा कोई ऑप्शन सोच भी मत लेना, और अगर सोच लिया तो क्या मेरे को instagram पे 200 बार यही तो बोलना है, बोल लेंगे। लेकिन मेरे को बुच का अच्छा लगा था जब बुच की एंट्री होती है। बुच कह रहा है यार मेरे को बोलना तो सिखाया नहीं इन्होंने एनएक्सटी, मैं जा रहा हूँ, और जाते जाते पेल दिया बेचारे लोगन पॉल में। <laughs> अच्छा था वो, अच्छा था। उसके बाद ट्रिपल थ्रेट देखने को मिला जिसमें बुच ने मैच जीता। वाह भाई, मैं यहाँ प्रिडिक्ट करके बैठा हूँ और मैं ये सोच रहा हूँ कि एलए नाइट जीतेगा, एलए नाइट तो ट्रिपल थ्रेट ही ना जीत पाया, ये बंदा दो बंदों को नहीं हरा पाया, छह बंदों को कैसे हराएगा? नहीं, भगवान में विश्वास रखेंगे सब होगा। आज भले बुच जीत गया लेकिन कल एलए नाइट की बारी होनी चाहिए। That match was good by the way. उसके अलावा एजे स्टाइल्स ने कैरियन क्रॉस का चैलेंज एक्सेप्ट कर लिया। You see, I understand male ego, I understand आपने बॉडी वॉडी बनाई है, आप रेसलर हो, आप ऐसे कैसे चैलेंज एक्सेप्ट नहीं करोगे, बट गॉड डैम it, अगर आप कैरियन क्रॉस का चैलेंज एक्सेप्ट नहीं करते बहुत रिस्पेक्ट बढ़ती है एजे चाचा। मतलब ऐसा नहीं है कि अभी कम हो गई है, बट मैसिव इंप्रूवमेंट होता। हम आपको भगवान मान लेते कि एजे और कैरियन का मैच नहीं होगा। यस, अब ऑन, अब एक और चीज बचा सकती है, वो है एजे स्टाइल्स और कैरियन क्रॉस का मैच अगर अच्छा हो गया तो। चांसेस मेरे को कम लग रहे हैं, है ना, कैरियन क्रॉस पे मुझे पूरा भरोसा है कि ये मैच अच्छा हो, लेकिन फिर भी मैं कह रहा हूँ अगर गलती से मैच अच्छा हो गया तो ही है, वरना तो कैरियन क्रॉस को भेजो बैक टू एनएक्सटी भी छोड़, मैं ऑल एलीट wrestling, आप आप फ्री हो, अगर आप फ्री हो तो आप कोलिजन के लिए ले जाओ। मैं सुना आपके पास रोस्टर कम है, आप यहाँ से ले जाओ, हमें नहीं चाहिए ये। AJ Styles and Karrion Kross match होगा, जब भी होगा, क्यों होगा पता नहीं, लेकिन मिया यिम के लिए क्या रिएक्शन मिला देखा था, पिन ड्रॉप साइलेंस। मैंने कहा हाँ बहुत सही, आपको क्या लग रहा था इस, इस, इसके लिए वो रॉड वॉरियर पॉप मिलेगी। <laughs> एंड उसके अलावा Charlotte vs Asuka के बीच बिग मैच देखने को मिला। ऑफकोर्स रेसलमेनिया 34 में जो मैच हुआ था वही आज भी देखने को मिला, लेकिन बियांका बेलेर ने बीच में मार दी भांजी, और बियांका बेलेर ने शार्लेट को भी अटैक कर दिया, क्योंकि ऑफकोर्स वही हारी है एक तरीके से। And ultimately I want this rivalry to be a triple threat rivalry, उसमें ज़्यादा मजा है। And finally Roman Reigns and Solo Sikoa and the Usos का सेगमेंट। आ मतलब मैं चाह रहा था कि कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ना हो, ब्रॉल देखने को मिले वो ज़्यादा बेटर होगा। एक तरीके से हमें ट्रेलर देखने को मिले। This is how W W make trailers right, कि हाँ भैया गो होम शो में आप जो है पेल दो एक दूसरे को, और वही आज हमें देखने को भी मिला। लेकिन उसके पहले जो जिमी एंड जे उसने बोला कि हम तो ट्राइबल चीफ बनना ही नहीं चाहते, हम जिसको देखना चाहते हैं उस, उस पर हमारा पूरा वोट है, और वो है सोलो सिकोआ। और roman reigns की जो हंसी छूटी, roman reigns का <laughs> सही में सही है बच्चा, लेकिन नहीं वो बच्चा नहीं है अभी वो, क्योंकि civil war में आपके साथ लड़ना है इसीलिए आपको कुछ कहा नहीं, वरना सोलो सिकोआ इतना घूम के अंगूठा मारता नहीं। roman reigns के बारे में कुछ नहीं बोलना है, यहाँ पे इंडिया वाले नाराज हो जाते हैं, लेकिन मैं कह रहा हूँ Roman Reigns versus Solo Sikoa, अगर इन दोनों के बीच लड़ाई नहीं हुई तो, तो फिर नाम बदल देना, जिसका भी बदलना है मेरे को बता देना किसका बदल रहे हो, लेकिन बदल देना उसका। और ये जो civil war मैच है ना, आज का सेगमेंट देख के और कंफर्मेशन सा लग रहा है कि usos ही मैच जीतने वाले हैं। roman reigns और सोलो तो आपस में लड़ जाएंगे, और usos कभी आपस में लड़ते देखें, ये कभी होने से रहा। और मैं कहूँगा कि आज का सेगमेंट अच्छा था, ब्रॉल हुआ, क्राउड ने छुटाया, ओ सॉरी क्राउड कह रहा हूँ, सिक्योरिटी ने छुटाया, इट वाज गुड. एक गो होम शो वाली वाइब आई थी। एंड ओवरऑल जो मेरे को रॉ smackdown से कंप्लेन हो रही थी लास्ट थ्री वीक से, वो भी इन्होंने फुलफिल करी। स्टार रेटिंग की मैं बात करूंगा, 4.25 आउट ऑफ 5 की स्टार रेटिंग देना चाहूंगा। This was this was good, अच्छा मोमेंट्स देखने को मिला, टॉप चैंपियन देखने को मिला, एलए नाइट के लिए रिएक्शन आया, crowd was good, matches was good, championship match was there, Kevin Owens and Sami Zayn के लिए रिएक्शन, एंड उसके अलावा हाँ AJ Styles and Karrion Kross भी था, बट ठीक है उसको हम इग्नोर कर सकते हैं, just like I ignored other rest of the point seven five ratings. Definitely comments में आप अपने थॉट्स एंड रिएक्शन लिख के बताना रिगार्डिंग दिस, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।